Welcome to target Sarkari Naukri. मैं हर्षाद अली। SuperTET 2020 की तैयारी के लिए Junior SuperTET में जो दो अलग अलग वर्ग हैं, विज्ञान वर्ग और कला वर्ग, इसकी क्लासेस हम कल से स्टार्ट करेंगे, जिसमें आपको तीनों विज्ञानों की क्लासेस रहेंगी और कला वर्ग में जो सामाजिक विज्ञान के सब्जेक्ट्स हैं आपके, जैसे इतिहास, भूगोल और अर्थशास्त्र है, नागरिक शास्त्र है, इनकी क्लासेस सेपरेटली। तो दोनों वर्गों की क्लासेस को स्टार्ट करेंगे Junior के लिए, लेकिन भूगोल का ये पोर्शन कॉमन है Junior और प्राइमरी दोनों के लिए। इसके लिए आपको ये रिवीजन करवा रहे हैं महाद्वीपों का, कॉन्टिनेंट्स का। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि अर्थ के ऊपर सात कॉन्टिनेंट है, लेकिन 2020 में अभी लेटेस्ट आठवें कॉन्टिनेंट महाद्वीप का पता लगाया गया है, जिसको नाम दिया गया है जीलैंडिया। तो करंट अफेयर्स में आप ऐड कर सकते हैं आठवां महाद्वीप जीलैंडिया। शुरुआत करते हैं और आज विश्व का दूसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट जिसे अफ्रीका कहते हैं, इसको डिस्कस करेंगे।
विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? Second largest continent of the world कौन सा है? वो है अफ्रीका। सवाल इस तरह से पूछा जाता है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? आंसर होगा अफ्रीका। सवाल इस तरह से पूछा जाएगा, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है, महाद्वीप कौन सा है? आंसर होगा अफ्रीका। समझ गए। विश्व का सबसे बड़ा जनसंख्या के हिसाब से विश्व का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट या महाद्वीप कौन सा है? आंसर होगा एशिया। दूसरी तरह से पूछेगा, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप जनसंख्या के हिसाब से कौन सा है? एशिया। पहले नंबर पे जनसंख्या और एरिया वाइज एशिया है, दूसरे नंबर पर जनसंख्या वाइज और जनसंख्या वाइज और एरिया वाइज दूसरी पोजीशन पर अफ्रीका है। ये फैक्ट था। चार क्वेश्चन एक उसमें ही, ठीक है। एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है, तो अफ्रीका एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे जिससे होकर पृथ्वी पर खींची गई तीन प्रमुख काल्पनिक रेखाएँ, एक विषुवत रेखा जिसे इक्वेटर कहते हैं, कर्क रेखा जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, मकर रेखा जिसको ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहते हैं, तीनों गुजरती हैं। एक अकेला कॉन्टिनेंट ऐसा है अफ्रीका, ये बहुत पूछा गया है। और विषुवत रेखा जो है अफ्रीका के लगभग मध्य से होकर गुजरती है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको मैप के ऊपर। मैप समझने बहुत ज़रूरी है। आपने ये देखे हैं, ये कॉन्टिनेंट्स को आप जानते हैं बहुत अच्छे से। ये ग्रीन कलर का जो कॉन्टिनेंट आपको दिख रहा है इसको बोलते हैं एशिया, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप। देखिए एरिया में भी आपको दिख रहा है, बाकी के मुकाबले सबसे बड़ा क्षेत्रफल है इसका, ठीक है। दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है? अफ्रीका है। ये भी इसके बाद यही बड़ा दिख रहा है आपको, ठीक है। और उसके बाद में है नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ठीक। पाँचवें नंबर पर अंटार्कटिका, यहाँ नहीं दिख रहा है, नीचे बर्फ वाला एरिया जो है, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, ठीक। तो हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर क्या, अफ्रीका, इससे जुड़ी सारी चीज़ें, ठीक। इसके माउंटेन, इसकी रिवर्स बहुत खास है। चलिए शुरुआत करते हैं इसकी। और तीनों रेखाओं के बारे में बात की गई, तीन काल्पनिक रेखाएँ। देखिए काल्पनिक रेखाओं का क्या मतलब होता है? इमेजिनरी लाइंस। सबसे पहले इमेजिनरी लाइंस का क्या मतलब है? ये सिर्फ कल्पना है, ठीक है। इमेजिनरी लाइंस है ये, जो कि ड्रॉ की जाती है ग्लोब पर, ठीक है। कैसे? ये अर्थ का एक ग्लोब है, आपको दिख रहा है, रेप्लिका है, मॉडल है एक, तो इस पर आपने जो है कंट्रीज़ को जो है दर्शा दिया मैप की फॉर्म में, और कुछ लाइंस आपको नज़र आती हैं अगर आपने ग्लोब देखा हो, ये लाइंस यहाँ भी दिख रही हैं आपको। कुछ ये लाइंस इस तरह से भी दिख रही हैं, एक लाइन तो ये दिख रही है आपको, दूसरी लाइन ये दिख रही है, तीसरी लाइन ये दिख रही है। कुछ लाइन ऐसे भी दिख रही हैं, कुछ ऐसे भी दिख रही हैं, कुछ ऐसे भी दिख रही हैं, ठीक। तो ये वाली लाइन से इनको आप क्या कह सकते हैं जो सीधी जा रही हैं, ये एक तरह से क्या है, लेटी हुई लाइन है। इस पेज के रेफरेंस को लेकर आप देखेंगे तो ये लेटी हुई लाइन है। लेटी हुई का मतलब क्या होता है? लेटी हुई मतलब लैटिट्यूड। तो ये रेखाएँ जो क्षैतिज हैं और जो हॉरिजॉन्टल हैं अर्थ के ऊपर ड्रॉ की है मॉडल, मॉडल पर या फिर ग्लोब पर, इसको कहते हैं हम क्या कहते हैं इसको, लैटिट्यूड। लेटी हुई रेखाएँ लैटिट्यूड, क्षैतिज रेखाएँ या हॉरिजॉन्टल रेखाएँ ये होती हैं, ठीक है। अब कुछ दूसरी तरह की रेखाएँ आपको दिख रही हैं, कुछ ये खड़ी हुई रेखाएँ दिख रही हैं, इनको बोलते हैं वर्टिकल लाइंस, ठीक है, वर्टिकल लाइंस। तो ये लंबी है ना, कुछ लंबाई है इनमें, लंबाई को बोलते हैं इंग्लिश में लॉन्ग कह सकते हैं। लॉन्ग मतलब अब इन रेखाओं का नाम रखेंगे हम लॉन्गिट्यूड, ठीक है। तो इन रेखाओं को क्या कहते हैं जो वर्टिकल होती हैं, ये होती हैं आपकी लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है। चलिए, तो जो तीन रेखाएँ काल्पनिक रेखाओं के नाम लिए थे, तो एक रेखा है। अब ऐसी ही एक रेखा जब सबसे पहले आप ड्रॉ करते हैं अर्थ पर, तो वो होती है अर्थ को जो दो बराबर हिस्सों में बांटती है उसको बोलते हैं हम इक्वेटर, इसको बोलते हैं विषुवत रेखा या इक्वेटर, इसको बोलते हैं जीरो डिग्री, ठीक है, लैटिट्यूड। तो इससे ऊपर के इस जीरो डिग्री लैटिट्यूड से ऊपर का जितना भी हिस्सा है अर्थ का वो नॉर्थ में जाएगा और ये साउथ में, यानी उत्तरी गोलार्ध है। <clears throat> अर्थ एक गोले की तरह दिख रही है ना, तो गोलार्ध का मतलब आधा गोला, तो इससे जीरो डिग्री से ऊपर आधा गोला, विषुवत रेखा से इसी रेखा से नीचे आधा गोला, नॉर्थ वाला गोला साउथ वाला गोला, गोलार्ध है। चलिए, तो एक लाइन जो यहाँ से गुजरी इसको बोलेंगे विषुवत रेखा। एक तो ये गुजर गई यहाँ से अफ्रीका से, और ये, ये कॉन्टिनेंट आपको जो ग्रीन कलर में दिख रहा है ना, ये, ये है अफ्रीका महाद्वीप जो अभी देखा था हमने, ये ठीक, ये महाद्वीप है। अच्छा, इन रेखाओं का मतलब क्या होता है, ज़रूरत क्या होती है इन रेखाओं की मदद, इन रेखाओं की मदद से हम जो है अर्थ पर किसी भी स्थान की लोकेशन और वहाँ का टाइम पता कर सकते हैं इजीली, ठीक है। तो एक लाइन ये है, इससे ऊपर ठीक ये गोला है, अंदर इसका सेंटर है, सेंटर से आप साढ़े तेईस डिग्री जब ऊपर जाओगे, एक लाइन और ड्रॉ होगी यहाँ पर, वो है साढ़े तेईस डिग्री की, साढ़े तेईस डिग्री की नॉर्थ, नॉर्थ लैटिट्यूड। ये नॉर्थ में है तो इसके साथ एन लगाएँगे, और ठीक उसी तरह एक साढ़े तेईस डिग्री एंगल नीचे आओगे यहाँ अर्थ के सेंटर से, तो ये हो गया साढ़े तेईस डिग्री साउथ। ये डिटेल में पढ़ना है आपको, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अवेलेबल है आपको मेरे कोर्सेज बनाए हुए अनअकैडमी पर, ठीक है। वैसे अलग से हम लेंगे इसको भी। चलिए, तो ये तीनों रेखाएँ आपको यहाँ से मिल गई। तो इस साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड कहा जाता है क्या, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको कहा जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ये होगी मकर रेखा, ये होगी कर्क रेखा, ये होगी विषुवत रेखा। तीनों रेखाएँ गुजर रही हैं किससे, अफ्रीका से, अफ्रीका को कट कर रही हैं कहीं ना कहीं, ठीक। और ये जीरो डिग्री की जो जा रही है आपको ये व्हाइट जगह दिख रही है छोटी सी, ये है विक्टोरिया लेक, विक्टोरिया झील है। ये कहाँ पर है, अफ्रीका में है, बताएँगे इसके बारे में, डिस्कस करते हैं। चलिए आगे बढ़े।
चलिए देखिए, Africa is called as dark continent, आप जानते हैं, और because of the maximum part of remained unknown to the civilised world of that time. तो अफ्रीका को अंधकारपूर्ण जो है महाद्वीप कहा जाता है, ठीक। तो द्वीप, द्वीप क्या होते हैं? लैंड का हिस्सा, ऐसा हिस्सा, भूमि का ऐसा हिस्सा जो चारों ओर से पानी से घिरा हो, वो होते हैं आइलैंड्स। और पेनिनसुला क्या होते हैं? जो लैंड के ऐसे हिस्से जो तीन तरफ पानी से घिरे होते हैं। अब इनको मैप पर देखिए क्या होते हैं। इनके एग्जाम्पल आपने देखे श्रीलंका, फिलीपींस, मालदीव, सिंगापुर और इंडोनेशिया, ये आइलैंड्स हैं। और कॉन्टिनेंट क्या होते हैं? जो आइलैंड से बड़े होते हैं और वो भी पानी से ही घिरे होते हैं चारों ओर से। पेनिनसुला देखिए, पेनिनसुला में अरेबियन सी है, सॉरी अरेबियन पेनिनसुला, प्राय अरब प्रायद्वीप, longest peninsular of the world है ये। इंडियन पेनिनसुलर भी है, लेब्राडोर है, सिनाई। सिनाई कहाँ है? सिनाई पर क्वेश्चन बनता है, इसलिए मैंने लिया है इसको यहाँ। सिनाई देखिए, तो which area is, which area is acting like a bridge between Asia and Africa. तो एशिया और अफ्रीका के बीच में कौन सा जगह ऐसी है जो ब्रिज का काम करती है, ठीक है, एक पुल का काम करता है, ब्रिज जैसा काम करता है, तो वह है सिनाई एरिया। सिनाई एरिया कहाँ पर है? ये इजिप्ट में है। इसको मैप पर देखो आप, ठीक है। ये आपने वर्ल्ड मैप मैंने शुरू में दिखाया था आपको, वर्ल्ड मैप आपने देखा, यहाँ देख लीजिए फिर से, ठीक है। ये वर्ल्ड मैप है, ये वर्ल्ड मैप है और ये एशिया है और ये क्या है, अफ्रीका। ये दोनों बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। यहाँ एक, एक पॉइंट पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ बिल्कुल भिड़ गए हैं, एक जैसे मिले हुए हैं, है ना। तो इस एरिया को जूम करके हमने यहाँ दिखाया, ये देखिए ये रहा। तो ये एरिया आपका, ये है अफ्रीका पूरा, ये अफ्रीका है और ये एशिया वाला हिस्सा है, ठीक है। चलिए, तो हमको क्या देखना था, सिनाई। सिनाई कहाँ पर है? सिनाई ब्रिज का काम कर रहा है सिनाई को। अब देखिए इस एरिया को देखिए आप, ये वाला एरिया यहाँ से टच कर रहे हैं दोनों, ये आपका एशिया था और ये अफ्रीका, तो यहाँ एक पॉइंट पर टच कर रहे हैं, इसको हमने जूम किया और यहाँ देखा इस चीज़ को, इसको देखिए आप ऐसे, ये देखिए, तो ये सिनाई वाला एरिया है, ये, ये देखिए, ये यहाँ से दिख रहा है सिनाई एरिया है, ये इजिप्ट में है। यहाँ एक बार फिर से दिखा देता हूँ मैं, ये देखिए, ये जो ग्रीन वाला हिस्सा है, ये ग्रीन वाला, ये पूरा क्या है, इजिप्ट। इजिप्ट कहाँ है? अफ्रीका में है, ठीक है, इजिप्ट अफ्रीका में है, मिस्र कहते हैं इसको, मिस्र, ठीक है। तो ये यहाँ ग्रीन कलर टच कर रहा है इसको, कहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लोज है, किसके, ये किसके है, जेरूसलम इजराइल, और दूसरा कहाँ है, सऊदी अरेबिया से भी के बहुत करीब है, ठीक है। तो यहीं पर ये जो जगह है ये वाली, इसको बोलते हैं सिनाई। सिनाई यहाँ देख लीजिए आप, ये पूरा, ये जो अभी दिखाया था ये सिनाई है पूरा, ठीक है, उसको बड़ा करके दिखा दिया बस, ठीक। ये हिस्सा किसका है, इजिप्ट का ही है। चलिए अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे बनता है, देखो इस क्वेश्चन को सुनो अभी।
ठीक है, तो Mediterranean Sea and Red Sea is connected with, तो मेडिटेरियन सी है यहाँ पर और एक रेड सी है, तो ये भूमध्य सागर बोला जाता है इसको और इसको लाल सागर। तो भूमध्य सागर और लाल सागर किसके द्वारा जुड़ा हुआ है? स्वेज कैनाल के। स्वेज कैनाल देखो अब, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर भूमध्य सागर की बात हुई, रेड सी, देखिए ये रेड सी लिखा हुआ है यहाँ, ब्लर है काफी, दिखेगा नहीं, ये मेडिटेरियन सी है, ये भूमध्य सागर है और ये लाल सागर है। ये लाल सागर भूमध्य सागर यहाँ तक है, ये देखिए लाल सागर यहाँ तक है और भूमध्य सागर यहाँ तक। ये जुड़े हुए किसके द्वारा है, आपको दिख रहा है यहाँ पर कुछ, ठीक है, तो ये हिस्से के द्वारा जुड़े हुए हैं। ये तो लैंड का हिस्सा यहाँ दिख रहा था, बट यहाँ पर व्यापार के लिए इस लैंड के हिस्से को काटा गया और यहाँ एक नहर बनाई गई। इस हिस्से को काटकर यहाँ एक नहर बनाई गई जिसे कहते हैं स्वेज नहर या स्वेज कैनाल। देखिए स्वेज कैनाल ये रही, मैंने दिखाया था अभी, ये यहाँ हिस्सा भिड़ा हुआ है, तो यहाँ पर ये कैनाल बनाई गई है, ये रही स्वेज कैनाल, ठीक है। तो ये स्वेज कैनाल नहर है एक्चुअली, और ये वही चीज़ है जो भी आप देख रहे थे यहाँ। देखिए ये स्वेज कैनाल का, स्वेज कैनाल किसको जोड़ती है? ये लाल सागर है पूरा नीचे, और ये क्या है? मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर। तो यही कैनाल यही जोड़ती है किसको? दोनों को। इनको मैप में देख लीजिए, देखिए यहाँ स्वेज कैनाल है, ये लाल सागर है, और यहाँ एक कैनाल बनाई हुई है जो इससे डायरेक्ट मिलती है, इस वाले समुद्र, इस सी से और इस सी से, दोनों सागरों से मिलती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया आपका। चलिए स्वेज कैनाल याद रखेंगे। स्वेज नहर जो है लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली एक नहर है, इसकी लंबाई 165 किलोमीटर है, ठीक है। तो ये लैंड वाला हिस्सा काट दिया गया था और यहाँ एक क्या बना दी गई, नहर। अगला सवाल देखिए, which sea is separating by, which sea is separating by Asia and Africa. तो कौन सा ऐसा सागर है जो अफ्रीका, एशिया और अफ्रीका कॉन्टिनेंट को अलग कर रहा है? वो है रेड सी, लाल सागर। अब देखो लाल सागर कहाँ पर है, लाल सागर अभी देख रहे हैं आप, देखिए ये, ये यमन है और ये सऊदी अरेबिया है और ये जॉर्डन है, ठीक है, यहाँ पर जेरूसलम है, ये, ये पूरा अफ्रीका है यहाँ से इधर इधर, और ये पूरा एशिया है। तो एशिया और अफ्रीका को कौन अलग कर रहा है आपको अगर नजर आ रहा हो तो ये जो पानी का हिस्सा है वही कम कर रहा है इसको अलग। तो ये कौन सा हिस्सा है, इसका नाम है रेड सी, लाल सागर, ठीक। दूसरा क्वेश्चन भी खत्म। जिब्राल्टर संधि है, जिब्राल्टर संधि ये बहुत पूछा जाता है। जिब्राल्टर संधि के सबसे ज्यादा करीब कौन से देश हैं या किन दो देशों के बीच में है जिब्राल्टर जो संधि है, जल संधि कहाँ पर है ये, इसको देखते हैं। तो ये है स्पेन और मोरक्को। स्पेन किस देश की, किस कॉन्टिनेंट का हिस्सा है? यूरोप का। और मोरक्को क्या है? ये है अफ्रीका का। मोरक्को की स्पेलिंग में एम ओ आर ओ कर लीजिएगा इसको, ठीक। देखिए सिनाई अभी हमने देखा, एशिया का सिनाई प्रायद्वीप मिस्र को अफ्रीका और एशिया के संगम पर स्थापित करता है, ठीक है। दोनों कॉन्टिनेंट को कनेक्ट कौन सा करता है? सिनाई प्रायद्वीप। सिनाई प्रायद्वीप है, प्रायद्वीप का क्या मतलब है? जो तीन साइड से घिरा होता है पानी से, ये देखिए सिनाई है ये, ठीक। अब हम वो देखना है जो हम बात कर रहे थे। देखिए आपने ये हिस्सा देखा होगा यहाँ, ये देखिए मोरक्को अभी देखा है हमने, एक जिब्राल्टर स्ट्रेट। तो ये ये बहुत कम जगह यहाँ दिख रही होगी जहाँ दोनों लैंड टच कर रहे हैं आपस में, बल्कि ये टच नहीं कर रहे हैं, इसमें बहुत गैप है, ठीक है। तो यहाँ जो नैरो, मान लीजिए ये कोई कंट्री है, ये दूसरा कंट्री है, तो इनके बीच में जो वाटर है, इस वाटर चैनल को बोलते हैं स्ट्रेट। नैरो वाटर चैनल जो दो देशों के बीच में, दो लैंड के बीच में होता है, उसको बोलते हैं स्ट्रेट, जल डमरू मध्य या फिर जल संधि, ठीक है। तो ये कौन सी स्ट्रेट है? इस स्ट्रेट को कहा जाता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, जो किस किस के बीच में? स्पेन के बीच में और मोरक्को के बीच में है। स्पेन किसका है? ये यूरोप का हिस्सा है, और मोरक्को किसका है? मोरक्को अफ्रीका का है, ठीक है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट था। अब बात करते हैं ईस्टर्न अफ्रीका की। अफ्रीका आपने देखा, अफ्रीका का मैप कुछ इस तरह से था आपको, तो ये हिस्सा कहलाएगा ईस्टर्न, ये वेस्टर्न, ये नॉर्थ, ये साउथ, ठीक। तो एक कॉन्सेप्ट आता है, क्वेश्चन पूछा जाता है इस पर कि horn of Africa, horn of Africa किसको कहा जाता है? चार देश ऐसे हैं, देखिए पहले ये समझ लीजिए, हॉर्न मतलब क्या होता है? सींग। आपने देखे होंगे जानवरों के सींग होते हैं, निकले होते हैं, है ना, तो हॉर्न वही है। तो अफ्रीका का सींग क्या है, अफ्रीका का हॉर्न क्या है? यहाँ पर कोई एक एक हिस्सा आपको ऐसा लग रहा होगा इसकी सींग जैसा, अब आप देख रहे होंगे और नोटिस भी कर लिया होगा। मैं बताता हूँ और दिखाता हूँ आपको। देखिए ये हिस्सा कुछ कुछ सींग के जैसा निकला हुआ है, पॉइंटेड है, ठीक है, आगे की ओर। तो ये आप देख सकते हैं सोमालिया है और इथियोपिया है, ये जिबूती है और इरिट्रिया है। चार देश हैं जो क्या, क्या कहलाते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका। इंपॉर्टेंट, वापस चलते हैं। तो चार देश हैं, कौन कौन से? सोमालिया, इथियोपिया, जिबूती और इरिट्रिया। ये चारों देशों को कहा जाता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ठीक। चलिए, अफ्रीका में टोटल कंट्रीज कितने हैं? 54, और 54वां कंट्री है साउथ सूडान। तो यूनाइटेड नेशन में संयुक्त राष्ट्र संघ के जो टोटल मेंबर सदस्य हैं कितने हैं? वो एक सौ तिरानवे हैं, ठीक है। चलिए, अफ्रीका के पूर्वी भाग को हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है। सवाल आता है अफ्रीका के किस हिस्से को हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है? पूर्वी हिस्से, पश्चिमी हिस्से, दक्षिणी हिस्से को? चाहिए पूर्वी हिस्से को। पूर्वी का क्या मतलब है भाई? ये देखो, देखो पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण किसी देश का या किसी कॉन्टिनेंट कैसे निकालते हैं? एक लाइन, एक नहीं, लाइन ड्रॉ कर दो यहाँ से आप, एक सेकेंड, ये ले लेते हैं, है ना। चलिए आप मिडल में लाइन ड्रॉ कर दो ऐसे ऐसे, ठीक, और इसको नाम दो ईस्ट, ईस्ट के अपोजिट होती है वेस्ट, और इधर ऊपर दो नॉर्थ और इधर दो साउथ। तो इधर जो हिस्से में कंट्री के जो, जो भी कॉन्टिनेंट के हिस्से में देश आएंगे वो होंगे ईस्ट वाले, ये होंगे वेस्ट वाले, ये होंगे नॉर्थ वाले, ये होंगे साउथ वाले, ऐसे होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। तो पूरब में ही तो पढ़ रही हैं ये, पूरब में ही तो पढ़ रहा है ये देश पूरा। चलिए आगे देखिए, रिवर्स पढ़ेंगे, रिवर्स इन अफ्रीका। तो यहाँ अफ्रीका कॉन्टिनेंट कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिएगा अगर भूल रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा ये, और इसमें काफ़ी सारा डेटा है ना, इसीलिए बोल रहा हूँ मैं। तो ली, अभी देखिए नाइल रिवर के बारे में पढ़ते हैं, रिवर, रिवर्स ऑफ अफ्रीका। तो Nile river is the longest river of Africa. सवाल आता है अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो है नील नदी, नाइल रिवर। बात यहाँ खत्म नहीं होती है, अभी बात करते हैं इसी की। तो अफ्रीका की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सवाल इस तरह से पूछा जाता है। तो अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, आप जानते हैं कौन सी है? विक्टोरिया झील, ठीक है। विक्टोरिया झील सबसे बड़ी झील है अफ्रीका की, जिससे होकर विषुवत रेखा इक्वेटर गुजरती है। अभी दिखाया था मैंने, शुरुआत में ही मैप पर दिखाया था आपको, एक व्हाइट से छोटा से कलर में निकल रही थी। तो या फिर विक्टोरिया झील विषुवत रेखा पर स्थित है, स्थित है। सारे फैक्ट हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो विक्टोरिया झील तंजानिया, युगांडा और केनिया में स्थित है। तो इस झील की लोकेशन ऐसी है एक्चुअली, कुछ हिस्सा इसका आता है तंजानिया में, युगांडा में और केनिया में। अब देख लो इसको मैप पर भी, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, मैप में आपको दिखाता हूँ उसी वाले मैप पर। देखिए आपको दिखाया था ये इक्वेटर लाइन है, ये इक्वेटर लाइन जा रही है कहाँ से, ऐसे एक वाइट हिस्सा जो दिखाया था आपको बड़े मैप पर। तो ये कौन सा है, ये जो वाइट हिस्सा है ये है विक्टोरिया लेक। विक्टोरिया लेक आप देख सकते हैं, ये ग्रीन कलर का जो देश आपको दिख रहा है ये वाला, ये है तंजानिया ग्रीन कलर में। ये कौन सा है, युगांडा है, और ये केनिया है। आप देख सकते हैं केनिया के तो बॉर्डर पे आ रही है वाइट वाइट जो है, और तंजानिया में भी कुछ हिस्सा है इसका, और ज़्यादातर हिस्सा तंजानिया और युगांडा में है इस लेक का, विक्टोरिया लेक, विक्टोरिया झील। ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। इसी झील से एक नदी, एक नदी का ओरिजिन होता है, एक नदी निकलती है, इसको कहा जाता है क्या, इसको देख लीजिए, ये तो हो चुका है, ठीक है। तो विक्टोरिया झील से एक नदी का उद्गम होता है जिसे हम व्हाइट नाइल कहते हैं, या फिर क्या कहते हैं, सफ़ेद नील कहा जाता है, ठीक है। दूसरी ओर एक और, एक और लेक है यहाँ पर, लेक ताना। देखिए इथियोपिया है यहाँ पर, इथियोपिया को भी देख लीजिए, ये इथियोपिया देश है, ठीक है। इथियोपिया किसमें आया था, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। इथियोपिया में एक लेक है, लेक ताना। लेक ताना से एक और रिवर निकल रही है, एक यहाँ से निकली थी विक्टोरिया, विक्टोरिया झील से व्हाइट नाइल, और यहाँ से एक, एक लेक निकल, इस लेक से, इस लेक ताना से, इस लेक ताना से एक नदी निकलती है, इस नदी का नाम है ब्लू नाइल, नीली नील, और यहाँ से कौन सी निकली थी, व्हाइट नील, ठीक है। तो ये दोनों नदियाँ यहाँ देख लीजिए एक बार, पहले इन फैक्ट को पढ़ लीजिए फिर मैप पर चलते हैं। तो लेक ताना से एक नदी का उद्गम होता है जिसे ब्लू नाइल कहते हैं, नीली नील कहते हैं, ठीक है। अब ये ब्लू नील और व्हाइट नील एक दूसरे को ज्वाइन करती हैं, इन दोनों का संगम होता है कहाँ पर, एक जगह है सूडान के अंदर, खार्तूम। सूडान में सफ़ेद और नीली नील का संगम होता है जिसे कहते हैं खार्तूम। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि नील, नी, सफ़ेद नील और नीली नील का संगम कहाँ होता है, या तो पूछेगा आपको देश का नाम तो सूडान है, जगह पूछेगा तो होगा खारतूम, ठीक। सवाल आता है कि लेक ताना से कौन सी नदी का उद्गम है, तो आंसर होगा ब्लू नाइल। या पूछेगा नील नदी, नीली नीली नील कहाँ से निकलती है, लेक ताना से। अभी सुन लीजिएगा, अभी बात कंप्लीट होनी नहीं हुई है अभी। यहाँ देखिए काफ़ी लंबा वीडियो हो रहा है, उसके लिए आप, मैं माफ़ी चाह रहा हूँ, लेकिन टॉपिक ऐसा है इसको बताना पड़ेगा आपको। ये तंजानिया आपने देश देखा है नीचे, ये युगांडा है, ये विक्टोरिया लेक है। यहाँ से एक, एक, एक नदी निकली है, इस नदी का नाम है वाइट नाइल, ये लिखा हुआ है। ये इथियोपिया है, ये इथियोपिया में एक लेक है, लेक ताना, लेक ताना से निकली ब्लू नाइल, और ये जाकर एक जगह मिल गई हैं, ठीक है। जब ये जो मिल गई हैं तो इनकी कंबाइंड धारा फ्लो होगी, जैसे कि हमने गंगा सिस्टम में देखा था। जब ये दोनों मिल जाएंगी और आगे बढ़ेंगी तो इसको कहा जाएगा नाइल रिवर, नील नदी। तो नील नदी किस किस का संगम है, ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल का। तो कहाँ मिल रही है ये, सूडान के अंदर, सूडान वाला एरिया है ना जी ये, देखिए है ना। चलिए आगे बढ़िए, इस, इसको आप क्लिक कर सकते हैं और इसका पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ लिंक से डाउनलोड कर लो इसका पीडीएफ पूरा जो कंप्लीट ही आप पढ़ रहे हैं आज का, ठीक है। सेकेंड रिवर की बात करते हैं। सेकेंड रिवर कौन सी है, कॉन्गो रिवर। तो second largest river of Africa is Congo river. सवाल इस तरह से पूछा जाएगा, साफ साफ लिखा हुआ आपके सामने। अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी कॉन्गो रिवर। कॉन्गो नदी को जायरे रिवर भी कहा जाता है। तो Congo river is cutting equator twice, इसके लिए ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अपने मार्ग पर कॉन्गो नदी जो है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। कई बार पूछा हुआ सवाल है ये, पिछली बार भी पूछा गया किसी एग्जाम में ये, ठीक है। तो यहाँ देखिए विच रिवर, देखिए सवाल ऐसा आता है, which river is the largest river of the world. तो विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो सबसे बड़ी नदी कौन सी है विश्व की, वो है अमेजॉन रिवर। अमेजॉन रिवर है due to the volume of water. जो अमेजन नदी के अंदर जो वाटर है ना, पानी है, उसकी धारिता है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, किसी भी नदी के मुकाबले विश्व में, ठीक है। सेकंड नंबर पे कौन सी आती है, कॉन्गो रिवर। तो ये अमेजन रिवर कहाँ की है, ये एक्चुअली साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है, ब्राज़ील की एक रिवर है, ठीक, याद रखेंगे इसको। तो यहाँ देख सकते हैं कॉन्गो रिवर क्या है, अभी बताया था। कॉन्गो रिवर जो है कटिंग इक्वेटर ट्वाइस, यानी अपने मार्ग पर कॉन्गो नदी विषुवत रेखा भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। देख लीजिए अब इसको। और ये है कहाँ पर एक्चुअली, ये है डेमो, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, एक देश है अफ्रीका का। यहाँ देखिए, ये देखिए कॉन्गो रिवर आपको दिख रहा है, ये हमने इक्वेटर लाइन ड्रॉ की थी शुरुआत में ही देखी थी, ठीक है। इक्वेटर लाइन, यही इक्वेटर लाइन कहाँ कहाँ से जा रही है इसमें, एक तो ये विक्टोरिया लेक से जा रही है, देखो ये विक्टोरिया लेक से गुजर रही है, थोड़ी ऊपर चली गई है मेरे हाथ से। तो यहीं पर एक रिवर है, नदी है, ये ये नदी आपको ब्लू लाइन दिख रही है ना, एक बार तो ऐसे गई। तो ये क्या थी, ये लाइन जो जा रही थी, ये थी हमारी क्या, इक्वेटर लाइन। इक्वेटर लाइन को ये पास कर गई, यहाँ से क्रॉस कर दिया इसने, फिर ये ऊपर गई, फिर ऊपर के बाद नीचे, फिर आई वापस, ठीक। तो ये क्या है, एक जगह यहाँ काट दिया, दो जगह क्रॉस कर दिया, दो जगह पास कर दिया इसको। लेकिन कहाँ, कौन से, कौन से देश में, ये देखिए पूरी कंप्लीटली फ्लो होती है कहाँ पर, ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। तो इस देश का नाम, इस रिवर का नाम दोनों का एक जैसा ही है, याद रख सकते हैं, ठीक है।
तो ये कहाँ पर है? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में है, कॉन्गो रिवर। ठीक, चलिए, और ये हो गया। अब नेक्स्ट देखिए, इसी पर, इसी पर देखिए grand Inga dam. Grand Inga dam ये एक हाइड्रोइलेक्ट्रिक बांध है जो कांगो नदी पर बनाया जा रहा है। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कांगो देश में अभी निर्माणाधीन है। यहाँ देखिए ये कहाँ बन रहा है, ये कॉन्गो देश में बन रहा है, ठीक है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो देश में बन रहा है ये, और ये अंडर कंस्ट्रक्शन है। अगर ये इसका निर्माण पूरा हो जाएगा जब, तो ये विश्व का सबसे बड़ा बांध कहलाएगा, इंगा डैम, याद रखिएगा। नाइजर रिवर है इसके बाद तीसरी लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ अफ्रीका, उसके बाद जाम्बेजी रिवर है। इनकी भी लोकेशन मैं दिखा देता हूँ आपको। मैप बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ने आपके लिए, ठीक है, जितना हम बता रहे हैं उतना पढ़ लीजिए अभी। चलिए, तो ये हो गई आपकी इंपॉर्टेंट रिवर्स। अब देखिए वो जो हम देख रहे थे यहाँ संगम हुआ था उसका, देखिए अभी ये सूडान है, सूडान का जो दक्षिणी हिस्सा है वो अलग हो गया और अलग देश बन गया साउथ सूडान, ठीक। तो ये सूडान में जाकर मिलती है ना कि साउथ सूडान में। यहाँ देखिए खार्तूम सूडान में है, यहाँ जाकर ये वाइट नाइल है, सॉरी ये ब्लू नाइल है और ये वाइट नाइल जो विक्टोरिया से आ रही थी, यहाँ मिलती है, इनका संगम होता है। और ये लगभग पूरे सूडान में फ्लो करते हुए ये नदी नील नदी जो है पूरे इजिप्ट में फ्लो करती है। देखो पूरे इजिप्ट में फ्लो करती है और ये लाइफलाइन जैसी है इजिप्ट के लिए बिल्कुल, ठीक है। बहुत डिपेंडेंसी है इस नदी के ऊपर। और ये नदी जब जाएगी कहाँ गिराएगी अपना पानी, जब इधर खत्म हो रहा है तो मेडिटेरियन सी में, कौन से सागर में, भूमध्य सागर में अपना पानी गिरा देती है। सवाल आता है नील नदी किस सागर में अपना जल गिराती है या मुहाना अपना कहाँ बनाती है, वो होगा आपका मेडिटेरियन सी, ठीक है, इसको देख लेंगे आप। चलिए ये हो गए। अब इन पर्वत को देख लीजिए जो अफ्रीका के अंदर है। तो किलिमंजारो, किलिमंजारो अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है। Kilimanjaro is the highest mountain in Africa, जिसकी ऊंचाई है 5815 मीटर। और किलिमंजारो पर्वत जो है तंजानिया में स्थित है। तो it is the highest volcanic peak, ठीक है। चलिए ये क्या है, ज्वालामुखी पर्वत है। और इसके बाद में एटलस, एटलस पर्वत भी कहाँ पर है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही और मोरक्को वाली लोकेशन पर है। और है ड्रैकन्सबर्ग जो है ये साउथ अफ्रीका में है, ठीक। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। और एक लास्ट पॉइंट आप याद कर लेंगे, शतुरमुर्ग क्या होता है ये, ये शतुरमुर्ग ऑस्ट्रिच इसको कहते हैं। Ostrich is only found in African continent में ही पाए जाते हैं ये, ठीक, इन कालाहारी डेजर्ट, कालाहारी मरुस्थल में। तो ऑस्ट्रिच क्या है, सवाल आता है इस पर, ऑस्ट्रिच पर क्या बनता है शतुरमुर्ग पर, कि विश्व का सबसे बड़ी, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, तो लार्जेस्ट बर्ड कौन सी है, ठीक है, लार्जेस्ट बर्ड कौन सी है विश्व की, ऑस्ट्रिच है। तो ऑस्ट्रिच क्या है, ये फ्लाइटलेस बर्ड है, ये उड़ नहीं सकती है, याद रखेंगे। तो इस वीडियो लेसन में रहने देते हैं इतना ही। मिनट हो चुके हैं 25। वीडियो को कर दीजिए लाइक अगर भूल रहे हैं, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स को अगर अच्छे लग रहे हैं कोर्सेज, बताइए इस तरह से अगर इसको चलाना है तो बताइए, नहीं चलाना है तो बंद कर देंगे, आपकी सारी मर्जी है, ठीक है।
और बाकी करंट अफेयर्स शुरू करने वाले हैं आप, कल ही आपको वीडियो, आज ही मिलेंगे आपको करंट अफेयर्स के वीडियो, देख लीजिएगा चैनल पर आकर, नोटिफिकेशन नहीं आते तो चैनल पर देख लीजिए डेली। मैथ्स के वीडियो आएंगे, काफ़ी सारे तैयार हो चुके हैं क्योंकि आज आ, कल एक दिन का गैप हो गया, तो आपको काफ़ी सारे वीडियो लेसन सब मिल जाएंगे। तैयारी जोरों पर चलेगी, अपने हिसाब से भी पढ़ते रहिए आप। Thank you so much.